आप दिख रहे हैं दिखे हिमाचल वेब टीबी नमस्कार मैं हूँ अनुज कुमार आईए सबसे पहले नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचारों पर नीजी वस ओपरेटरों ने दूसरे दिन भी सताया हिमाचल हर्ताल से प्रदेश भर में परेशान हुए लोग केंद्र का हिस्सा बढ़ाया 14-15 सितंबर को तेवर दिखा कर धीमा पड़ेगा मौनसुन 25 तक होगी विदाई पांच हिमाचलियों से सजीब भारतिय हौकी टीम ने रोंदा बेल्स प्रिय दर्शनी सीनियर्स केंट्री स्कूल पट्टी पालंपूर जहां बच्चों को मिलेगा बेहतरीन कल, शांदार कैंपस, अनुभवी और गुणी अध्यापक बेहतरीन क्लास्रूम के साथ 25 साल का अटूट बिश्वास यहां से निकले छात्र सेना, स्वास्त और निर्जी कंपनियों में उच्च पदों पर सेवाएं दे रहे हैं और अब समचार विस्तार से निजी बसों की हर्टाल के कारण मंगलवार को भी प्रदेश के लोगों को विशुमार दिक्कतें झेलनी पड़ी HRTC ने बेशक अपनी ओर से पूरी कोशिश की, लेकिन निजी बसों की कमी साफ खलती दिखी अपरेटर हर्टाल के पक्ष में बेशक कितने भी तरक दें, लेकिन अंदोलन के दूसरे दिन परेशानी से जूज रहे लोग कई स्थानों पर निजी बस अपरेटरों को उनकी हट धर्मिता पर कोस्ते नजर आए इस बीच उना जिला में 300 प्राइबेट बसें दूसरे दिन भी सडकों पर नजर नहीं आई अपरेटरों ने प्रदेशा धक्ष राजेश पराशर के नेतरतों में स्थानी बस अड़े पर सरकार के खिलाफ नारेवाजी की हमारी मांगे पूरी करो हमारी मांगे पूरी करो हमने 21 जून की हरताल आदर निया ठाक और जैराम जी के शब्दों पर बापस ली थी उन्होंने शवाशन दिये थे भी आने वाले कैबिनेट में हम आपका मसला जोगा हल करेंगे मंडी जिला में बेशक CARTC ने अतिरिक्त बसे उपलब्द करवाई हो लेकिन ग्रामे इंड क्षेतरों में नीची बसों के अभाब में जन्ताने दिककतیں छेली नीची बस ओप्रेटरों की हर्टाल का असर हमेरपूर जिला के ग्रामेंट क्षित्रों में मंगलवार को साफ नजर आया यहां प्राइवेट बसों के 375 रूट बंद रहे जिस कारण HRTC दोरा चलाई गई 60 बसें कमी पूरी करने में नाकाफी रही सोलन जिला की बात करें तो बड़े बस सड्डों से लेकर छोटे छोटे बस ठहरावों पर भी परेशान यात्रियों की भीड लगी रही सवारियों से खचाखच भरी HRTC की बसें घूम घूम कर लोगों को सुभिता देने का प्रयास करती रही पर यह काफी नहीं थी निजी वस ऑपरेटरों की हरताल का खामियाजा कांगडा के जरूरत मंद यात्रियों को दूसरे दिन भी भुगतना पड़ा जिला का कोई क्षेत्र ऐसा नहीं था जहां बसों की कमी महसूस नहीं की गई परिवहन मंत्री गोविंद ठाकूर का अपना जिला कुल्लू भी निजी वसों की हरताल पर खूब पिसा यहां दूसरे दिन भी 300 रूट प्रभावित हुए बिलासपुर जिला के तमाम क्षेत्रों के लोग दूसरे दिन भी बस सुभिधा को खूब तरसे बिलासपुर के हमिरपुर सिमा से सटे शाह तलाईक शेत्र में जन्ता को जादा परेशानी जिलनी पड़ी मंगलवार को निजी वस हरताल में मात्र, चंबा और शिमला जिला के लोग ही बच पाए मणी महेश यात्रा के कारण चमबा के आपरेटर हर्टाल में शामिल ही नहीं हुए थे जबकि शिमला जिला के निजी वस आपरेटरों ने सोमबार शाम अंदोलन से हाथ खीच लिये थे ततकालिन अधिनस्त सिवाएं चैन बोर्ड हमिरपुर के 16 साल पुराने भरती घोटाले में दोशी करार दिये गए पूर्व बोर्ड अध्यक्ष SM कटवाल को आखिरकार गिरफतार कर लिया गया है यहाँ गिरफतारी बिजलेंस ब्यूरो की टीम ने मंगलवार को उना में अंजाम दी बता दें कि वर्ष 2001-2002 के भरती घोटाले में हमिरपुर सेशन कोर्ट ने कटवाल सहीत चार आरोपियों को दोशी ठहराते हुए एक-एक साल की सजा सुनाई थी सजा के खिलाफ की गई अपील सुप्रिम कोर्ट तक से खारिश हो गई इसके बाद तीन दोशीों ने तो सरेंडर कर दिया पर कटवाल ने ऐसा ना कर भूमिगत होने का रास्ता चुना था उना से गरफतारी के बाद बिजलेंस टीम ने कटवाल को हमिरपूर सेशन कोर्ट में पेश किया जहां जज अजे महता की अदालत ने दोशी को मंगलवार रात हमिरपूर जेल में रखने को कहा सुचना है कि कटवाल को बुधवार सुगय कंडा सेंटरल जेल भेज दिया ज और सहाइकाओं के मांदे में केंदर का हिस्सा 1500 रुपे से बढ़ा कर 2250 रुपे प्रतिमा करने की घुशना की है श्री मूधी ने मंगलवार को वीडियो कांफरेंसिंग के जरिये अंगनबाडी आशा और स्वास्ते कारेकरताओं को संबोधित करते हुए कहा कि जिन कारेकर प्रताओं का मांदे 2250 रुपे था उन्हें अब 3500 रुपे मिलेंगे आंगनबाडी साहिकाओं को 1500 रुपे के स्थान पर 2250 रुपे दिये जाएंगे यह बढ़ा हुआ मांदे अगले माह यानि अक्तूबर से लागू हो जाएगा अर्थात नवंबर से बढ़ा हुआ मांद मुफ्त दी जाएगी के बर्ठी की कोटलू ब्रामना पंचायत में गाउशाला गिरने की सूचना है गनीमत ये रही कि इन हाथों में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है प्रदेश में बारिश से दो पक्के और 30 कच्चे मकानों को आंशिक नुकसान पहुंचा है बिलास्पुर में 3, हमीरपुर में 1, कांगडा में 11, मंडी में 3, शिमला में 7, सिरमोर 16 वा उना में 1-1 कच्चे मकान को आंशिक नुकसान पहुंचा है इसके अलावा उना में 2 पक्के घर क्षतिग्रस्थ हुए हैं कांगडा में 4 और सिरमोर में 1 मकान जमीदोज हुआ है प्रदेश में अभी भी 70 के शिव सड़के बाहनों की आवाजाई के लिए अबुद्ध हैं वहीं बारिश भोले के भक्तों की खूब परिक्षा ले रही है हर दिन हो रही बरसाथ से मनी महेश में भूस खलन के साथ रास्तों पर फिसलन बढ़ रही है जिससे शिव भक्तों को मुश्किलें पेश आ रह उधर मासम विभा के निदेशक डाक्टर मनमोहन सिंग ने 25 सितंबर तक प्रदेश से मांसुन रुकसत होने का दावा किया है पर इससे पहले दो दिन प्रदेश के कई जिलों में ब्यापक बारिश होगी मांसुन बिदा होने की सुचना से प्रदेश वासियों ने कुछ हद त आवाज सीजन बन के फर्स्ट रनर अप शिमला जिला के कोटगर निवासी अंकुष भार्दवाज ने इंडियन आइडल के टाप 11 में जगय बना ली है सुरिली आवाज के धनी दोनों ही फनकार सोनी एंटर्टेन्मेंट टेलिविजन पर प्रसारित होने वाले रियालिटी शो में सुरों की ऐसी तान छेड़ रहे हैं कि जज तो क्या पूरा देश जूम रहा है हलांकि अब दोनों के लिए आगे का सफर कठिन होता जाएगा पर हिमाजल वासियों के सयोग से हिमाजल की आवाजें इंडिया की आवाज बन सकती है इसके लिए लोगों को सोनी लाइव एब के जरीए बोटिंग करनी होगी नितिन के पिता राजेंद्र कुमार ने प्रदेश के लोगों से अपील की है कि वे ज़्यादा से ज़्यादा वोटिंग करें दूसरी और मंगलवार को दिवे हिमाजल वेब टीवी ने नितिन के घर शिबुपूर पहुंच माता पिता और पडोसियों से नितिन की उपलब्दियों पर बात चीत की बेशक वाडर पर भारत पाकिस्तान के रिष्टों में कडवाहट है पर हिमाजल पहुंचे पाकिस्तान के बेमौसमी आम ने मिठास घोलकर सबका दिल जीत लिया है सीमा पार से आया चौसा आम प्रदेश में हाथों हाथ बिक रहा है बड़े साइज और पीले रंका यह रसीला आम बाजार पहुंचते ही अन्य सभी फलों पर चा गया है यह रोचक है कि हिमाजल में जारी सेव सीजन के बीच भी प्रदेश के लोग इसकी डिमांड कर रहे हैं यह आम बेशक 180 रुपे प्रती किलो के भाव से बिक रहा है पर हिमाजल में खरीदारों की कमी नहीं और मांग निरंतर बढ़ रही है बताया जा रहा है कि आम की सप्लाई पडोसी मुल्क के मुल्तान क्षेतर से हो रही है जहां अमूमन 20 सितमबर तक उत्पालन जारी रहता है और अब खेल समाचार कांगडा जला के निवासी युवा एथलीट अनकेश चौधरी सर्विसेज के लिए दोड़ते नजर आएंगे कि कम आयू के कारण जूनियर एथलीट होने के बाबजूद अनकेश को जकार्ता एशिन गेम्स के लिए ट्रायल देने का अपसर मिला था इस दोरान उन्होंने देश भर के नामचीन 800 मिटर रेज के धापकों को कड़ी चनोती देते हुए चौथा स्थान हासिल किया था ऐसे फिक मास्टर्स गेम में पांच हिमाचली खिलाडियों से सुसरजित भारतिय हौकी टीम ने बेल्स को 6-1 से शिकस्त देते हुए लगातार तीसरी जीत दर्ज की मैच में भारतिय खिलाडियों का दबदबा रहा और बेहतरीन तालमेल से बड़ी जीत हासिल हुई इस काम्याबी से हिमाचल को दोरे गर्व की अनुभूती हुई क्योंकि भारतिय खिलाडियों की तरफ से किये गए कुल 6 में से 3 गोल हिमाचली खिलाडियों, दर्शन और येश्पाल की स्टिक से निकले और अब चलते चलते हिमाचली तड़का में आएद देखते हैं PCCP और दिव्या अब रोल की आवाज में यह चम्ब्याली लोकगीत होई मत वाड़ि वो भलिये बोलंदी की ना ओ मिंचो मोच डूरी तंगियो भलिया मंग दी भीना ओ मिंचो मोच डूरी तंगियो भलिया मंद दी भीना ओ मिंचो मोच डूरी तंगियो भलिया मंग दी भीना ओ मिंचो मोच डूरी तंगियो भलिया मंद दी भीना ओ ठाके गग डूरी दे लो भलिये बोलंदी की ना दाके गग डूरी दे लो भलिये बोलंदी की ना आज के बुलिटिन में बस इतना ही पढ़ते रही ये दिवे हिमाचल देखते रही ये दिवे हिमाचल